Hello everyone, स्वागत है आप सभी का exam गुरु यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बिहार सातवें चरण शिक्षक भर्ती परीक्षा 2023 के लिए बीपीएससी का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाने वाला हूं। यह पेपर आपका हेडमास्टर के एग्जाम में पूछा गया था और इन दोनों ही एग्जाम के कंडक्टिंग एजेंसी बीपीएससी है। सो जैसे क्वेश्चंस के लेवल एंड पैटर्न आप इस वीडियो में देखोगे, वैसे ही क्वेश्चंस और उसी लेवल के प्रश्न आपको आने वाले परीक्षा में भी देखने को मिलेगा। सो गाइस, तैयारी करने से पहले आप एक बार पूरे प्रीवियस ईयर पेपर को जरूर देख लो, जिससे कि आपको सिलेबस एंड एग्जाम पैटर्न का कंप्लीट आइडिया लग जाए। इससे पहले मैंने तीन ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर रखा है प्रीवियस ईयर का। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा तो चैनल पर जाना, वहां पर प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोज एक साथ मिल जाएंगी। और दोस्तों, अगर आप बीपीएससी सेवेंथ फेज शिक्षक भर्ती एग्जाम से रिलेटेड पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो सारे पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। चलिए दोस्तों, अब आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 130 तक कंप्लीट करवा दिया था। आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 131 से। 131 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सुकन्या समृद्धि योजना क्या है? ऑप्शंस में है बालिकाओं के लिए एक छोटी बचत योजना, एक छोटी व्यवसाय स्टार्टअप योजना, एक उद्यमी योजना या फिर खिलाड़ियों के लिए एक छोटी बचत योजना। तो दोस्तों, यह जो सुकन्या समृद्धि योजना है यह बालिकाओं के लिए एक छोटी बचत योजना लागू की गई है। सो ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 132 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी एक संसद की सबसे बड़ी समिति है? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्राकलन समिति संसद की सबसे बड़ी समिति कही जाती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 133 नंबर। 133 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य किस केस से संबंधित है? दोस्तों, यह जो आपका केस है वह संबंधित है मौलिक अधिकारों से। एक्चुअली में यहाँ पर हुआ क्या था कि जो गोलकनाथ भारती हैं इनके अंडर एक मठ था और उसमें बहुत सारी ज़मीनें थी जो कि एकड़्स में फैली हुई थी। अब यहाँ पर केरल की जो सरकार है वो एक संशोधन करती है और कहती है कि जितने भी ज़मींदार की ज़मीनें हैं वो सारी की सारी सरकार अपने नाम पर कर लेगी। इसी के लिए गोलकनाथ भारती गए थे सुप्रीम कोर्ट में और वहाँ पर आर्टिकल 26 को लेकर उन्होंने अपना केस दायर किया था। आर्टिकल 26 क्या है? जिसमें आप सामूहिक रूप से किसी भी धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते हो, इसके अलावा उसका आयोजन कर सकते हो। तो लेकिन यहाँ पर हालांकि उन्हें हार मिली थी, जो वहाँ पर बेंच बैठी थी टोटल 13 जजों की, इनमें से सेवन बाई सिक्स से फैसला आया था, सात उनके विपक्ष थे और छः उनके पक्ष में आया था। तो यहाँ पर मेनली दोस्तों आपका मौलिक अधिकारों से संबंधित था। मौलिक अधिकार आपका क्या क्या है? यहाँ पर आपका आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक जितने भी आपके आर्टिकल हैं वो सारे के सारे मौलिक अधिकार से संबंधित हैं। क्लियर है सबको यह क्वेश्चन? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 134, बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? इनका नाम है दोस्तों श्री कृष्ण सिन्हा, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है 135 नंबर, किस अनुच्छेद के अनुसार संसद की संयुक्त बैठक होती है? दोस्तों संसद की जो लोकसभा और राज्यसभा है इन दोनों की संयुक्त बैठक होती है, यह होती है आपकी आर्टिकल 108 के तहत, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। आप मुझे कमेंट करके बताना कि लोकसभा और राज्यसभा की जो संयुक्त बैठक होती है इसकी अध्यक्षता कौन करता है। इन्हें बुलाने का काम तो राष्ट्रपति को है, लेकिन अध्यक्षता किसके द्वारा किया जाता है यह सभी को आपको कमेंट करके बता देना है। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है 136 नंबर, अगर पंचायत का विघटन होता है तो चुनाव कितने दिनों के अंदर में हो जाना चाहिए? देखिए अगर कोई भी पंजाब यहाँ जो पंचायत है वहाँ विघटन हो जाता है, यानी कि कोई भी वहाँ पर गवर्नमेंट एजेंसी नहीं रहती है, तो इस कंडीशन में जो चुनाव है वो कंडक्ट हो जाने चाहिए छः महीने के अंदर। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 137 नंबर, सर्वोच्च न्यायालय ने किस केस में कहा था कि निजता का अधिकार एक मौलिक अधिकार है? जो आपकी राइट टू प्राइवेसी है ये आपका एक फंडामेंटल राइट है, यह किस केस में कहा गया था? तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया था जस्टिस के एस पुट्टास्वामी केस में। डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 138 नंबर, संविधान सभा की प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इनका नाम है दोस्तों सरदार पटेल, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है एक सौ उनचालीस नंबर, भारतीय संसदीय समूह की स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1949 में। इसके बाद अगला क्वेश्चन 140 नंबर है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के किस उपबंध या फिर उपबंधों को प्रभावी किया गया था? दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया तो उस समय लागू किया गया था नागरिकता, निर्वाचन और फिर अंतरिम संसद का। यहाँ पर इंटरिम गवर्नमेंट आ गया था, इलेक्शन आ गया था और यहाँ पर सिटीजनशिप, ये तीनों के तीनों चीजें लागू कर दी गई थी हमारे देश के संविधान के अनुसार। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 141 नंबर, निम्नलिखित संस्थाओं में से राष्ट्रीय स्तर पर कृषि साख के लिए कौन सी उच्च संस्था है? तो यह है दोस्तों आपका नाबार्ड। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 142 नंबर, सरकार ने निम्नलिखित में से किस समिति का गठन किया जिसने सिफारिश की कि किसानों की आय कैसे दोगुनी की जाए? दोस्तों यह जो आपकी सिफारिश है वो किया गया था अशोक दलवई समिति के द्वारा, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 143 नंबर, आत्मनिर्भर भारत योजना का मुख्य स्तंभ क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखो आत्मनिर्भर भारत का मतलब क्या है? अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करना आत्मनिर्भरता के रूप में, इसके अलावा अपनी तकनीकी क्षेत्र को भी विस्तार करना, जो अपनी आधारभूत संरचना है इसे भी सुधार करना। तो यहाँ पर एक से ज़्यादा ऑप्शंस करेक्ट हैं, इसीलिए ई ऑप्शन इसका सही जवाब होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 144 नंबर, भारतमाला परियोजना का मुख्य केंद्र क्या है? दोस्तों यह जो भारतमाला परियोजना है इसका मुख्य केंद्र है माल ढुलाई एवं यात्रियों की गति की दक्षता का अनुकूलन करना। इसके बाद अगला क्वेश्चन 145 नंबर, औद्योगिक नीति संकल्प 1948 कहां पर प्रस्तावित किया गया था? तो देखिए दोस्तों यह जो प्रस्तावित किया गया था वो था मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 146 नंबर, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार ग्रामीण बिहार में महिला श्रमिकों की जनसंख्या का अनुपात क्या था? दोस्तों यहाँ पर ग्रामीण बिहार में महिला श्रमिकों की जनसंख्या का टोटल अनुपात था 4.0%। इसके बाद अगला क्वेश्चन 147 नंबर, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का लिंगानुपात क्या था? यानी कि बिहार का सेक्स रेशियो आप सभी को बताना है। तो ये है दोस्तों 918, सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 148 नंबर, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार वर्ष 2020-21 में स्थिर मूल्य पर बिहार अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर क्या थी? दोस्तों यहाँ पर इसकी वृद्धि दर option number E correct answer होगा, उपयुक्त में से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 149 नंबर, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने थे? दोस्तों जो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है एन के सिंह, जो डी ऑप्शन है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन 150 नंबर, मानव विकास सूचकांक की गणना के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संकेतक आवश्यक है? दोस्तों इसके लिए आवश्यक यहाँ पर है जो option number E correct answer होगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। यहाँ पर बात की जा रही है मानव विकास सूचकांक की गणना के लिए, तो यहाँ पर देखिए जीवन प्रत्याशा इसमें शामिल किया जाता है, इसके अलावा प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय सकल आय भी शामिल किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर आपका ई ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। तो ये था दोस्तों आपका टोटल जीके एंड जीएस। यहाँ पर कुछ मैथ्स एंड रीजनिंग के भी क्वेश्चंस आपके हेडमास्टर के एग्जाम में पूछे गए थे, तो एक क्वेश्चंस भी आप सभी लोग देख लो, क्योंकि आपके सिलेबस में मैथ्स एंड रीजनिंग दोनों इंक्लूडेड है, तो आपको इसके क्वेश्चंस का भी आइडिया लग जाएगा। जैसे देखो एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि एक छात्र ने सही से दुगनी गलतियां प्राप्त की है, यदि उसने कुल 48 प्रश्न हल किए हैं तो उसने कितने सही हल किए। अब देखो टोटल 48 प्रश्न उसने हल किया और यह कह रहा है कि जितने हमारे राइट होंगे उससे दुगना रॉन्ग होगा। तो अगर आप ऑप्शन को भी ध्यान से देखोगे ना तो आपको डायरेक्ट समझ में आएगा कि अगर आपने 16 राइट किए होंगे तो 16 का दुगना रॉन्ग कितना होगा, 32 हो जाएगा। और 32 और 16 को ऐड करो तो क्या आपका टोटल 48 आ रहा है, क्या आ रहा है, यानी कि आपका ऑप्शन सेटिस्फाई हो जाएगा। सही आ गया यहाँ पर। इसी प्रकार से देखो अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया था यहाँ पर, इसमें आपको लुप्त अक्षर ज्ञात करना था, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह पर कौन सा अक्षर आने वाला है। तो इस सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है, अगर आप देखोगे तो के और एन के बीच में एल और एम दो लेटर का फर्क है, एन और क्यू के बीच में ओ और पी दो लेटर का फर्क है, यानी कि ई और अगले टर्म के आने के बीच में भी दो लेटर का फर्क होगा। तो ई के बाद क्या आता है, एफ और जी, यानी कि एफ और जी को छोड़ करके अगर हम यहाँ पर एच रख दें तो हमारा राइट हो जाएगा। एच के बाद फिर देखिए आई और जे को छोड़ करके आप यहाँ पर के आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस सीरीज का जो राइट आंसर है वो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, एच आएगा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह। इसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था, देखिए क्या, चार आठ सोलह डैश चौंसठ, क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपको बताना है। तो सिंपल सा लॉजिक यूज किया गया है, चार का डबल आठ, आठ का डबल सोलह, सोलह का डबल यहाँ पर बत्तीस हो जाएगा और बत्तीस का डबल चौंसठ हो जाएगा। तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। इसके बाद यदि किसी कूट भाषा में कुमार को इस प्रकार से लिखा जाता है तो इमोशनल को हम कैसे लिखेंगे। अब देखिए कुमार को कैसे कोड किया गया है, के है यहाँ पर पहला लेटर और यहाँ पर एल है, के के जस्ट बाद क्या आता है, एल आता है ना। उसी प्रकार से सेकंड लेटर इधर से यू है और इधर से भी है, यू के जस्ट बाद क्या आता है, वी आता है, एम के जस्ट बाद एन आ जाएगा। उसी प्रकार से सीरीज आगे बढ़ रही है। तो अगर हम इमोशनल का कोड करें तो सबसे पहले ई के बाद क्या आएगा, एफ आ जाएगा, एम के बाद एन आएगा, ओ के बाद पी आएगा, टी के बाद फिर क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा, फिर आ जाएगा आई के बाद जे आ जाएगा, ओ के बाद पी आ जाएगा, एन के बाद ओ आ जाएगा, ओ के बाद फिर ए के बाद क्या आएगा, बी और एल के बाद एम आ जाएगा। तो इस प्रकार से आपका जो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा option number B, F N P U J P O B M. ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 93 नंबर की, एक कक्षा में 31 छात्रों में अनिल और सुनील का क्रमशः ऊपर से सातवां और ग्यारहवां है, तो कक्षा में नीचे से दोनों का क्रम क्या होगा। देखिए यहाँ पर मैं एक लाइन खींच देता हूँ जिसमें टोटल 31 बच्चे बैठे हैं। अब कहा यह गया है कि अनिल और सुनील, ये आपका अनिल हो गया और ये आपका सुनील हो गया। अनिल का ऊपर से सातवां रैंक है और सुनील का ग्यारहवां रैंक है। टोटल 31 बच्चे हैं, तो नीचे से रैंक क्या होगा। अब देखो अगर अनिल ऊपर से 7 है, यानी कि अनिल के नीचे टोटल 24 बच्चे और बैठे होंगे, और नीचे से अगर आप काउंट करोगे तो 24 बच्चे तो हैं ही, और इसके बाद वाला जो पोजीशन होगा वो आपका अनिल का होगा, यानी कि अनिल 25वें नंबर पर है।
उसी प्रकार से सुनील ऊपर से ग्यारहवें नंबर पर है, यानी कि सुनील के नीचे टोटल 20 बच्चे और होंगे। 31 में से आप 11 को घटा दोगे तो, तो यहाँ पर तक तो टोटल 20 बच्चे हो गए और इसके ऊपर वाला रैंक सुनील का है, यानी कि 21वां रैंक उसका हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, 25वां और 21वां रैंक दोनों का क्रमशः आने वाला है। इसके बाद देखो, ऐसा क्वेश्चन आपको एक डेफिनेटली एग्जाम में देखने को मिलेगा, बहुत ही ईजी होता है। जिन लोगों को आता है बनाने आप तो 10 से 12 सेकंड में बना दोगे, जिन्हें नहीं आता समझ लीजिए यहाँ पर क्या करना होता है। क्वेश्चन में कहा गया है कि अगर गुना का अर्थ डिवाइड है, माइनस का अर्थ गुना है, प्लस का अर्थ, सॉरी यहाँ पर डिवाइड का अर्थ प्लस है और प्लस का अर्थ माइनस है, तो इस इक्वेशन का वैल्यू क्या होगा। अब यहाँ पर करना क्या होता है ना कि जो जो इक्वेशन आपको यहाँ पर चेंज करने के लिए दिया गया था, बस आप इसमें इक्वेशन को चेंज कर दो, आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर कैसे चेंज करते हैं। सबसे पहले क्या है, तीन माइनस पंद्रह, लेकिन माइनस को क्या लिखने के लिए कहा है, माइनस का अर्थ गुना है ना, तो हम क्या करेंगे तीन गुना पंद्रह लिख देंगे। फिर डिवाइडेड बाई उन्नीस है, लेकिन डिवाइड का अर्थ प्लस है, तो हम यहाँ पर प्लस उन्नीस कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर आप इसे पंद्रह समझना, ठीक है। इसके बाद देखिए क्या है, फिर है गुना में आठ, लेकिन गुना का अर्थ डिवाइड है, तो हम क्या करेंगे डिवाइडेड बाई आठ लिख देंगे। और फिर है प्लस छः, तो प्लस की जगह पर हमें क्या लिखना है माइनस, तो हम यहाँ पर माइनस छः लिख देंगे। अब देखो पंद्रह तिया कितना होता है पैंतालीस, और पैंतालीस में अगर आप उन्नीस जोड़ोगे तो क्या होगा चौंसठ हो जाएगा। चौंसठ डिवाइडेड बाई आठ यहाँ पर डिवाइड में है ना, तो ये आठ बार में कैंसिल हुआ और आठ में से छः घटेगा तो क्या हो जाएगा दो हो जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ऐसे क्वेश्चन जब भी आए तो बस आप साइन को इंटरचेंज कर देना, आपका आंसर निकल कर चला आएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि स्पोर्ट्स लोगों से संबंधित है, उसी तरह से नेशन किससे संबंधित है। तो देखिए स्पोर्ट्स यहाँ पर लोगों से संबंधित है, उसी प्रकार से जो नेशन है वो संबंधित होगा एम्बलम से। स्पोर्ट्स क्या होता है, जिस स्पोर्ट्स का एक लोगो बना होता है उसी लोगो से उसकी पहचान होती है। उसी प्रकार से किसी भी देश की पहचान उसके एम्बलम से होती है, यानी कि राष्ट्रीय चिन्ह से होती है। इसके बाद क्या पूछा है कि तीन और चार के बीच किस समय घड़ी की दोनों सुइयां एक साथ होगी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों तीन बजकर सोलह पूर्णांक चार बटा ग्यारह मिनट पर। इसके बाद और क्या क्या पूछा गया था मैथ्स रीजनिंग में, यहाँ पर एक बार एक नज़र आप डाल लो। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इकतीस हजार दो सौ पैंतालीस। आप इसका वर्ग निकालकर चेक कर सकते हो। इसके बाद एक यहाँ पर एक्स एंड वाई का इक्वेशन पूछा गया था, तो आप पहले दोनों को क्या करोगे इक्वल कर लोगे। इक्वल करने के लिए ऊपर में आप तीन से और नीचे में चार से मल्टीप्लाई करोगे, जिससे आपका एक इक्वेशन कट जाएगा। दूसरे इक्वेशन की वैल्यू से आप यहाँ पर दोनों का वैल्यू निकाल लोगे। वैसे इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, सॉल्व करके आप लोग अपना आंसर मैच कर लेना। टू एंड वन हो जाएगा, यानी कि एक्स का वैल्यू दो और वाई का वैल्यू एक हो जाएगा। यहाँ पर आपको मैं रख कर भी दिखा देता हूँ। अगर एक्स का वैल्यू हम दो रखते हैं तो नौ गुना दो अट्ठारह और माइनस वाई का वैल्यू एक रखते हैं तो चार, तो अट्ठारह माइनस चार क्या होता है चौदह होता है ना, यानी कि आपका इक्वेशन सेटिस्फाई कर रहा है। इसके अलावा एक सिंप्लीफिकेशन का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, इसे भी आप सभी लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट लेकर बना सकते हो।
और फिर आपका एक आया था यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, यहाँ पर आपको x का मान बताना था, तो x का मान भी आप लोग आसानी से निकाल सकते हो। इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आए थे। मैं एक सेपरेट वीडियो ही बना दूंगा कल आपके बीपीएससी में मैथ्स एंड रीजनिंग के प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी का डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज का प्रीवियस ईयर पेपर का लेक्चर पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। साथ में दोस्तों आप सभी लोग एग्जाम गुरु चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, इसके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नए वीडियो में। आप सभी को आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक।